नमस्कार डॉस्टो, सोनी के सोन निस्खे चैनल में आपका स्वागत है। अगर आपने हमारे चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज चल्दी से हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर ली ताकि हमारे आने वाले सभी विडियो की जानकारी आपको मिलती रहे। फ्रिज की सपाई करने से पहले फ्रिज का सारा सामान बाहर निकाल दे। ज्यादा दिन तक न रखे इसे बद्भू पैल सकती है सप्ताह में दो बार गैस चूले की सफाई करें सबसे पहले गैस का में कनेक्शन बंद कर दें फिर गीले स्पंज से चूले की उपरी हिस्से नॉक्स और हैंडल की सफाई करें चूलहा रखने वाली जगल की सफाई के लिए गीले कपड़े को हॉट वाटर सोप में दुबो कर अच्छी तरह साफ करें कौशिश करे कि कुकिंग की समय खाना चूल है और आसपास की जगहों पर ना फैले और अगर फैल भी जाए तो इसे तुरंट साफ कर ले सूख जाने पर दाग जल्दी नहीं चूटते किचन सिंख में जमी सफेधी को साफ करने के लिए आधा कप पानी में 3-4 टीस्पून विनेगर मिलाकर सिंख में लगाकर थोड़ी देर के लिए छोड़ दे फिर अकबार से पोच दे यदि सिंख जाम हो जाए तो नमक और सोडा बराबर मात्रा में मिलाकर सिंख की छेड में दाल दे फिर एक टीस्पून वितजेन दाले 15 मिनट बाद गरम पानी की तेज धार दाले और फिर खंदा पानी दाले सिंख बिलकुल साफ हो जाएगा